Hello friends and welcome to my channel Fashion Funda with Poo. मैं हूं पूजा। तो आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ mini makeup tutorial जिसमें बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। आपको makeup से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो ये मेरा आज का आउटफिट है जो कि नेवी ब्लू है, बट अभी कैमरे में आपको ये थोड़ा सा रॉयल ब्लू लग रहा होगा। बाकी सूट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये वेलवेट का सूट है। इसके नेक पे और स्लीव्स पे बहुत अच्छी डिटेलिंग है, तो इस मुझे बहुत सारी ज्वेलरी इसके साथ कैरी नहीं करनी पड़ती है। ओवरऑल बहुत ही प्यारा सूट है। इसके पजामे में भी वर्क है।
तो अब बात करेंगे हम इसके दुपट्टे की। तो दुपट्टा बहुत बहुत ही ज़्यादा प्रिटी है, ओवरऑल वर्क है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर दुपट्टा है।
तो जी अब मैं अपने फेस को ना makeup के लिए रेडी करूँगी, जो कि मैं सबसे पहले अप्लाई करूँगी टोनर। टोनर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमेशा से बोलती हूँ, क्योंकि ये आपके पोर्स को बंद करता है। उसके बाद आपको लगाना है मॉइस्चराइज़र। आपके पास जो भी मॉइस्चराइज़र आप यूज़ कर सकते हैं। मेरा ये डॉट एंड की का विटामिन सी मॉइस्चराइज़र है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। मतलब डार्क स्पॉट्स हैं आपकी स्किन पे तो परफेक्ट है और परफेक्ट फिनिश भी देता है makeup के लिए। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप मॉइस्चराइज़र बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि उससे हमारा makeup बहुत फ्लॉलेस दिखता है, बहुत ही ज़्यादा सेट हो जाता है।
तो आपको नेक एरिया को अवॉइड नहीं करना है और आपको makeup फेस पे और नेक पे दोनों करना है ताकि आपका परफेक्ट बेस लगे।
मैं यूज़ करूँगी अपना मेबलिन फिट मी का ये प्राइमर है। तो मैं काफ़ी टाइम से प्राइमर एक ऐसा ढूंढ रही थी जो मेरे स्किन ऑयली है तो उसके लिए परफेक्ट हो। तो प्राइमर में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है जो मेरे स्किन को और ज़्यादा ऑयली बनाता है, बट ये बहुत अच्छा है, ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनाता है।
तो एक हैक और है, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, यानी बहुत ही ज़्यादा ऑयली है, तो आपको क्या करना है, आप चाहें तो मॉइस्चराइज़र स्टेप स्किप कर सकते हैं। आप, आप टोनर लगाने के बाद डायरेक्टली आप प्राइमर लगा सकते हैं। तो ये हो गया है जी मेरा फेस एकदम रेडी फाउंडेशन के लिए। तो फाउंडेशन के लिए मैं लैक्मे का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ और ये प्रॉश का ब्यूटी ब्लेंडर है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, मतलब परफेक्ट परफेक्ट है। अगर आप एक प्रोफेशनली makeup करते हैं या फिर आप बिगिनर हैं तो भी ये परफेक्ट है। आपको फाउंडेशन कुछ इस तरीके से लगाना है। अगर आप डायरेक्टली पफ लेके अपने फेस पे फाउंडेशन अप्लाई करेंगे ना तो क्या होगा, फाउंडेशन बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब हो जाएगा आपके ब्लेंडर में। तो आपको अपनी हाँ, उंगलियों से इस तरीके से थोड़ा सा फाउंडेशन को अपनी स्किन पे लगा के इस तरह से आपको ब्लेंड करना है। जितना अच्छे से ब्लेंड करेंगे उतना अच्छे से फाउंडेशन आपको दिखेगा और बहुत अच्छे से सेट भी हो जाएगा। तो अगर आप बहुत अच्छे से ब्लेंड नहीं करेंगे तो क्या होगा ना, थोड़ी देर बाद हमारा फाउंडेशन केकी होना शुरू हो जाएगा, यानी आपकी स्किन से ही निकलने लगेगा। तो अगर आप लॉन्ग लास्टिंग makeup करना चाहती हैं ताकि फाउंडेशन बहुत ज़्यादा देर तक टिके, तो आपको इस तरीके से ब्लेंड करना है। ब्लेंड करने के बाद अगेन कंसीलर लगाना है। तो कंसीलर लेने टाइम ना आपको एक चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है कि आप कंसीलर ना फाउंडेशन से आपकी एक शेड लाइटर हो। तो ये क्या होगा ना, ये आपके फीचर्स को और ज़्यादा इन्हांस कर देगा। और अगर आपको बहुत ज़्यादा अंडर आइज़ की प्रॉब्लम है, यानी डार्क सर्कल बहुत ज़्यादा है, तो आपको ना यही वाला लेना है एक कंसीलर, ये बहुत अच्छी कवरेज देता है। तो ये फिटमी का age rewinder I think concealer है और ये बहुत ही ज़्यादा मतलब परफेक्ट है अगर आपको बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है। अगेन हम इसको भी ब्लेंड करेंगे अच्छे से। जितना अच्छे से ब्लेंड करेंगे उतना अच्छा और ज़्यादा देर तक ये टिकेगा। तो अगर आपके फेस पर कुछ ज़्यादा ही डार्क स्पॉट्स हैं या फिर डिसकलरेशन है और आपको बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, तो आप एक अच्छे कंसीलर में ही इन्वेस्ट करिए। तो चलो जी, अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि है फेस पाउडर। आपके पास अगर लूज़ पाउडर है आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके पास कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर है आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये कॉम्पैक्ट पाउडर मेरा फेसेस कनाडा का है और सबसे अच्छी बात इसका प्लस पॉइंट ये है कि ये एक ट्रांसपेरेंट है, तो आपको बिल्कुल भी अपने फेस पर वाइट कास्ट नहीं मिलेगा, कोई भी लाइंस नहीं मिलेंगी और परफेक्ट फिनिश होगी। ये हमारे makeup को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है और बेस को सेट कर देता है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी ये एल्फ की आईब्राउ पेंसिल। तो मेरा शेड इसमें है नेचुरल ब्राउन। तो अगर आपका फेस फेयर स्किन टोन में है ना, तो आपको ब्राउन शेड में जाना चाहिए, ना कि ब्लैक में, क्योंकि अगर आप ब्लैक आई शेडो लगाएंगे तो आपके आईब्राउज ना कुछ ज़्यादा ही ब्लैक लगेंगी। तो आप नेचुरल ब्राउन लीजिए तो बहुत ही अच्छे से ये आपके आईब्राउज को इन्हेंस करेगा। अगर आपने आई आईब्रो पेंसिल नहीं लगाई ना तो वो इनकम्प्लीट लगेगा, बिल्कुल अच्छे से आपको लगाना है।
तो
जी ये हो गई है मेरी आईब्रोज डन, परफेक्ट फिनिश आया है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी ये आई शेडो पैलेट जो कि है फेसेस कनाडा का। तो ये मुझे अप्रॉक्स पड़ा था थर्टीन हंड्रेड का। तो बहुत ही अच्छे शेड्स है इसमें। सबसे अच्छी बात है कि इसमें न्यूट्रल कलर भी हैं, थोड़े से बोल्ड कलर भी हैं। तो अगर आप डेली भी जाती हैं किसी, अगर आप ऑफिस जाती हैं, थोड़ा सा आई शेडो लगाना प्रेफर करती हैं तो उसके लिए भी परफेक्ट है। पार्टीज़ के लिए तो परफेक्ट है ही। तो जिन लड़कियों को फाउंड मतलब आई शेडो लगाना नहीं आता है ना, वो बिल्कुल बिगिनर से स्टार्ट करें, बिल्कुल लाइट शेड का ट्रांजिशन कलर लगाएं। मेन पे आप लगा लें, जो भी आपने आउटफिट पहना है वो लगा सकती हैं। और आपको आउटर कॉर्नर में थोड़ा सा डार्क शेड यूज़ करना है, जैसे मैं अभी यूज़ कर रही हूँ। तो आउटर कॉर्नर में डार्क शेड यूज़ करेंगी तो उससे क्या होगा ना, हमारी आंखें ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर और थोड़ी सी लंबी दिखेंगी।
तो अगर आपको आई शेडो लगाना अच्छे से नहीं आता है तो आप ट्राई करें जो लाइट कलर्स होते हैं आप उनको अप्लाई करें, उनसे आपका जो है फाउंड आपका मतलब आई शेडो कभी बहुत ज़्यादा ओवर नहीं लगेगा। तो मैंने ये लिया था कलर एसेंस का, ये शिमर है आई शेडो के लिए। तो इसकी सबसे अच्छी बात है कि ये ट्रांसपेरेंट शिमर है, तो आप जिस भी कलर पे लगाएंगे वो कलर बहुत ज़्यादा इन्हांस हो जाएगा। यानी अगर आप रेड लगाती हैं तो वो इन्हांस हो जाएगा, अगर आप पिंक लगाती हैं तो पिंक कलर इन्हांस हो जाएगा। तो ये इसकी सबसे अच्छी बात है और ये भी बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है, अराउंड थ्री हंड्रेड के आसपास मुझे मिला था, बट इसको मैंने रैंडमली परचेज़ किया था और बहुत अच्छा निकला था। तो अब जी लगाऊंगी मैं अपना आईलाइनर। तो आजकल ना मैं आईलाइनर ही लगा रही हूँ, काजल स्किप कर रही हूँ, क्योंकि क्या होता है ना मेरी छोटी आंखें हैं, तो अगर मैं आईलाइनर और काजल दोनों लगाती हूँ अपनी आंखों पे ना तो मेरी आंखें और ज़्यादा छोटी लगती हैं। तो इसलिए अभी मैं सिर्फ आईलाइनर लगाऊंगी, विंक आईलाइनर और मस्कारा और दैट्स इट. काजल बिल्कुल भी नहीं लगाऊंगी। काजल ना लगाने से मुझे लगता है कि मेरे मेरा makeup ज़्यादा फ्लॉलेस दिखता है। इस तरीके से आपको आईलाइनर लगाना है। तो अगर आप बिगिनर हैं तो आपको बहुत ज़्यादा makeup में इन्वेस्ट नहीं करना है, मतलब आपको अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स लेने हैं, उससे भी बहुत अच्छा makeup हमारा हो जाता है। बस makeup करना आपको आना चाहिए, ये मतलब नहीं है कि makeup आपका महंगा है या फिर सस्ता है। उसके बाद मैं अपना ये कॉन्टूरिंग पैलेट यूज़ करूँगी, जिसमें हमारा कॉन्टूरिंग है, ब्लश है, हाइलाइटर है। तो आपको ये कॉन्टूरिंग अपने जॉ लाइन, चीक बोन्स पे करनी है। तो इससे क्या होता है कि आपके फीचर्स इन्हांस हो जाते हैं, आपके थोड़ा सा मतलब फेस बहुत ज़्यादा ब्रॉड है या आपका फेस गोल है तो थोड़ा सा लंबा दिखाता है और स्लिम कर देता है। तो कॉन्टूरिंग का बेसिकली यही काम होता है कि हमारी ये फेस को स्लिम दिखाता है। तो नोज़ पे ना कॉन्टूरिंग करना मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, ये बहुत अच्छे से मेरी नोज़ को एकदम शार्प कर देता है। मैं अपने इनर आई कॉर्नर पे थोड़ा सा लाइट शेड यूज़ करूँगी, ये मेरी आईज़ को थोड़ा सा ब्राइटन अप कर देगा। एंड अब मैं यूज़ करूँगी ब्लशर। तो ये मेरा फेवरेट पार्ट है, मुझे makeup में ब्लशर लगाना ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये मेरा ब्लशर कॉन्टूरिंग पैलेट वाला नहीं है, ये मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन फिट मी का कोरल शेड। तो मुझे पिंक से ज़्यादा थोड़ा सा कोरल शेड में अच्छा लगता है ब्लशर, तो ये बहुत ही अच्छे से मेरी स्किन को बिल्कुल नेचुरल कलर देता है। तो अगर आपका फेयर स्किन टोन है तो आप ट्राई करें कि आप थोड़ा सा कोरल शेड में ब्लशर लगाएं, ना कि पिंक कलर में। अगर आपका डस्क स्किन टोन है तो आप पिंक कलर लगाएं, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। बट आपका अगर मेरी तरह फेयर स्किन टोन है तो आप हमेशा कोरल शेड में ब्लशर लगाएं, वो बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ही अच्छा लुक देता है। तो मैं यूज़ करूँगी ये मामा अर्थ की लिपस्टिक, मेरा लिप शेड है चेरी पंच, बहुत ही प्यारा ये मरून सा शेड है। आप किसी भी डार्क कलर के कपड़ों के साथ इसको वेयर करेंगी तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी।
मामाअर्थ की लिपस्टिक बिल्कुल भी आपके लिप्स को ड्राई नहीं करती हैं, डार्क नहीं बनाती हैं और ये लॉन्ग लास्टिंग भी होती हैं। तो इस लिपस्टिक को आप seven to six hour to seven hours तक वेयर कर सकते हैं। तो मेरा लिप शेड अभी अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्रिटी कलर है ये। अब मैं अपने फेस पे लगाऊंगी बिंदी। तो बिना बिन, मुझे शादी के बाद मुझे याद है कि मुझे अगर वेस्टर्न भी पहनना होता है, अगर मैं बिंदी नहीं लगाती हूँ ना तो मुझे लगता है थोड़ा सा इनकम्प्लीट सा लुक है, मुझे अच्छा लगता है वेस्टर्न के साथ भी और ट्रेडिशनल के साथ भी। उसके बाद मैं वेयर करूँगी अपने सिल्वर कंगन, बहुत ही ज़्यादा प्रिटी कंगन है ये। तो ये जी मैंने पहन लिए अपने प्यारे से बैंगल्स, बहुत ही प्रिटी हैं। अब मैं अपने बालों को सेट करूँगी, थोड़ा सा उनको स्ट्रेट भी करूँगी। मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेट नहीं करूँगी क्योंकि मेरे ऑलरेडी थोड़े से स्ट्रेट हल्के से वेवी हैं, तो थोड़ा सा स्ट्रेटनर लगाने के बाद ना ये परफेक्टली स्ट्रेट हो जाते हैं। जितना आप अवॉइड कर सकते हैं स्ट्रेटनर और या फिर कर्लर, उतना अवॉइड करिए। तो मेरे बाल अभी पूरी तरीके से सेट हो गए हैं, मैंने इनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेट नहीं किए हैं, थोड़ा सा वेवी लुक ही रखा है, बट इनको बस सेट कर दिया है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं मेरे बाल अभी।
तो जी अब बारी है हमारे
इयररिंग्स डालने की, तो ये इयररिंग्स एडी के हैं, बहुत ही खूबसूरत से ये इयररिंग्स हैं। किसी भी साड़ी या सूट के साथ चले जाते हैं अगर आपकी साड़ी या सूट में सिल्वर वर्क है। ऑब्वियसली गोल्डन वर्क के साथ ही नहीं जाएगा, बट ये सिल्वर और गोल्डन ज्वेलरी ऐसी होती है ना, ऑलमोस्ट हर आउटफिट के साथ आपकी जाती हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। तो जी अब मैं पहनूंगी अपनी रिंग्स। रिंग्स के बिना हाथ बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो ये रही मेरी फाइनल लुक। आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, मेरा आउटफिट कैसा लगा, मैंने मेकअप कैसा किया है और क्या इम्प्रूवमेंट चाहिए आपको, वो सारी चीज़ें मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर भी कर दीजिएगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। Bye bye.